मानहानी केस में बैक फूट पर आए अर्विन केजरिवाल आखिर कोर्ट में केजरिवाल ने क्यूं मांगी माफी लगता है दिल्ली के मुखे मंतरी अर्विन केजरिवाल को अपनी गलतियों का एहसास होने लगा है शायद यही वज़े है कि केजरिवाल को मान्धानी से जुड़े एक केस में बैक फूट पर आना पड़ा केजरिवाल ने हरियाना से पूर कॉंग्रेस सांसत अफ्तार सिंग बढ़ाना की ओर से दर्ज कराए गए मान्धानी केस में आफिरकार माफी मांग ली अपने माफी नामे में केजरिवाल ने लिखा कि वे अपने सहयोगी के भैकावे में आकर बढ़ाना पर आरोप लगा गए थे बाद में पता चला कि वे आरोप सही नहीं है और इसलिए वे माफी मांग रहे हैं अपने लिकी थलफ नामे में केजरिवाल ने कहा कि बढ़ाना पर इस तरह के आरोप लगा कर उनकी छवी को खराब करने की उनकी कोई मंशन नहीं थी पूर कॉंग्रिस सांसद अफ्तार सिंग बढ़ाना के मुताबिक केजरिवाल ने उनको लेकर 31 जनवरी 2014 को एक अपत्ती जनक बयान दिया था अपने बयान में केजरिवाल ने बढ़ाना को देश के सबसे फ्रस्ट व्यक्तियों में से एक बताया था केजरिवाल के उस बयान पर भणाना ने काँ था कि वे समाज के एक प्रतिस्टित व्यक्ती है और केजरिवाल के बयान से उनकी समाजिक प्रतिस्टा को ठेश पोची है इसके बाद बढ़ाना ने केजरिवाल को एक legal notice भेजा और उनसे अपने बयान को वापिस लेने के साथ ही माफी मांगने को कहा लेकिन केजरिवाल की ओर से ऐसा नहीं किया गया जिसके बाद बढ़ाना ने अर्विन केजरिवाल के खिलाफ दिल्ली की पटियाला house court में मानहानी केज दायर किया था इसके साथ ही एक करोड रुपे की चति पूर्ती की मांग भी की थी लेकिन केजरिवाल के माफी माँगने के बाद बढ़ाना के वकीर ने भी कोट से क्यार दिया क कि चूक़िवालय ने माफी मांग ली है ऐसे में वे इस मामले को और आगे बढ़ाना नह आपको बता दे कि केज्रिवल के खिलाफ मानहानी के करीब एक दरजन से ز्यादा केस दर्ज है जिसमें बीजेपी नेटा और केंदरी वित्टेमंत्री अरुण जेटली के ओर से दर्ज केस भी शामिल है लेकिन मान्हानी का ये पहला केस है जिसमें केज्रिवल लिखी दोर पर कोर्ट में अपनी कलती को स्विकार कर रहे हैं इंडिया न्यूज पैरिल की रिपोर